नमस्कार साथियों, ईरान और Israel के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है उसको देखकर ये लग रहा था कि Israel इंडिया से कहेगा कि ईरान के ऊपर सैंक्शन लगा दिया जाए, लेकिन अब Israel खुलकर ये अपील कर रहा है कि ईरान के ऊपर Sanctions लगा दो। इसके अलावा ईरान ने ये धमकी दी है, ईरान थ्रेटन, ईरान ने ये धमकी दी है। क्या धमकी दी है? टू डिप्लॉय, वो डिप्लॉय कर देगा weapons never use to before, यानी ऐसे हथियार वो डिप्लॉय कर देगा Israel के विरोध में अगर Israel ने रिटेलिएट किया, जो ईरान ने Israel के ऊपर आक्रमण किया है, अगर उसकी जवाबी कार्रवाई Israel करेगा, जो कि ऑब्वियस सी बात है Israel करने वाला है, भले ही यूएसए कुछ भी कहे, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, कोई देश कुछ भी कहे, अगर Israel के ऊपर आक्रमण करेगा ईरान तो जवाबी कार्रवाई Israel करने वाला है, जो कि एक दो दिन में आपको खबर देखने को मिल जाएगी। तो ईरान ने यह कहा है कि वो Israel के ऊपर कुछ ऐसे वेपन डिप्लॉय करेगा जो कि इसने पहले यूज नहीं किए हैं। अब वो वेपन कौन से होंगे, क्या वो परमाणु हथियार होंगे या फिर कुछ और, ये तो आने वाला समय बताएगा, क्योंकि इस यहाँ पर ईरान ने ये क्लैरिफिकेशन नहीं दिया है कि वो कौन से वेपन है वो यूज करने वाला है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं Israel Israel ने अर्क किया है। अर्क का मतलब क्या होता है कि अपील की है, ठीक है। Israel अर्क बत्तीस कंट्रीज, बत्तीस कंट्रीज के साथ में ये अपील की है to impose more sanctions on Iran, Iran के ऊपर जो Sanctions लगाने के लिए, और अधिक Sanctions लगाने के लिए, क्योंकि जो Israel है उसके जो विदेश मंत्री हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं Israel के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं Israel कार्स, यानी ये Israel का ही प्रवक्ता हैं, ये कह रहे हैं कि alongside the military response to the firing of the missile, यानी कि Israel के विदेश मंत्री का ये कहना है कि जो मिलिट्री रिस्पॉन्स Israel ईरान को देगा वो तो जरूर देगा, लेकिन जो डिप्लोमेटिक अटैक है वो भी देने का समय आ गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं leading a diplomatic offensive against Iran, इन्होंने एक चिट्ठी लिखी है, this morning I sent letters to बत्तीस कंट्रीज, यानी बत्तीस देशों को इन्होंने एक चिट्ठी लिखी है। Spokes with dozens of foreign minister, यानी दर्जनों जो विदेश मंत्री हैं उनको एक चिट्ठी लिखी है। इसमें ये अपील की गई है कि for sanctions to be imposed on Iranian missiles project, यानी ईरान का जो मिसाइल प्रोग्राम है उसके ऊपर Sanctions लगाए जाएं, ऐसी Israel ने अपील की है। इसके अलावा उन्होंने जो ईरान का इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स है उसको भी डिक्लेयर किया जाए ए टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि आपका जो ईरान का जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड है उसको एक आतंकवादी संगठन डिक्लेयर किया जाए, ऐसा Israel ने बत्तीस देशों के संगठन से अपील की है। ये काम यूएसए ऑलरेडी कर चुका है, बाकी कंट्री भी ऐसा करें, ऐसा Israel का ये मानना है। और Israel ने बत्तीस देशों को ये चिट्ठी लिखी है। अब सारे देशों को हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब मैंने ये चिट्ठी देखी तो इसमें एक तो नाम साफ तौर से मेंशन किया गया है डॉक्टर एस जयशंकर, यानी भारत के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, उनको भी ये चिट्ठी लिखी गई है। यानी कि Israel ये चाहता है कि ईरान का जो ईरान का जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स है उसको भारत एक आतंकवादी संगठन डिक्लेयर करे। इसके अलावा ईरान का जो मिसाइल प्रोग्राम है उसके ऊपर भारत Sanctions लगाए, ऐसा Israel इंडिया से आशा कर रहा है। लेकिन ये एक कॉम्प्लिकेटेड सवाल है, क्यों? क्योंकि एक तरफ तो इंडिया ईरान का जो चाबहार पोर्ट है वो इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर इंडिया ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगा देगा तो इंडिया ईरान से ये सैंक्शंस किसी भी प्रकार से अफोर्ड नहीं कर पाएगा। हालांकि दुनिया के जो आपको मैं बता दूं कि दुनिया की जो सबसे ज़्यादा सैंक्शंस झेलने वाली कंट्रीज़ हैं उसमें रशिया टॉप पर आता है, रशिया टॉप पर है और टॉप पर आने के साथ में ही अठारह हज़ार सात सौ बहत्तर सैंक्शंस हैं ये रशिया के ऊपर लगे हुए हैं। हालांकि फरवरी 2022 के बाद में रशिया के ऊपर सैंक्शंस हैं वो ज़्यादा हैं। फरवरी 2022 के आसपास में लगभग ढाई हज़ार के आसपास से रशिया के ऊपर सैंक्शंस थे। दूसरी जो कंट्री है वो है आपकी ईरान। ईरान के ऊपर चार हज़ार नौ सौ तिरपन यानी कि लगभग पाँच हज़ार के करीब सैंक्शंस लगे हुए हैं। ईरान का जो मिसाइल प्रोग्राम है उसके ऊपर सैंक्शंस पहले लगा रखे थे, लेकिन ईरान और जो आपके वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, ईरान और वेस्टर्न कंट्रीज़ के बीच में एक समझौता हुआ था 2015 में। उस समझौते के तहत 2023 में ईरान का जो मिसाइल प्रोग्राम है उसके ऊपर सैंक्शंस जो लगे हुए हैं उसको हटा दिए जाएंगे। ऐसा एक समझौता हुआ था 2015 में ईरान और आपके जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं उसके बीच में। लेकिन उस समय Israel ने इसका काफ़ी विरोध किया था, या फिर यूँ कहूँ कि बेंजामिन नेतन्याहू ने उस समय भी काफ़ी कंप्लेन की थी कि जो ईरान का मिसाइल प्रोग्राम है इसके ऊपर जो सैंक्शंस हैं वो ना हटाएं, क्योंकि इसका जो उपयोग है वो भविष्य में ईरान Israel के ऊपर मिसाइल मिसाइल दागने के लिए ही करेगा। और उस समय Israel अपनी जगह सही भी था, क्योंकि वर्तमान में आप देख रहे हैं कि ईरान जो है वो 300 से ज़्यादा मिसाइल एक साथ Israel के ऊपर दाग रहा है। Israel के जो विदेश मंत्री हैं, Israel के जो विदेश मंत्री हैं जिसकी ट्वीट अभी अपने यहाँ पर देखी थी, ये चाहते हैं कि भारत इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड को एक आतंकवादी संगठन डिक्लेयर करे। हालांकि आपको बता दूं कि ब्रिटेन यानी कि जो यूके है, ऑस्ट्रेलिया है, जर्मनी है, फ्रांस है, इन्होंने किसी ने भी इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड को आतंकवादी संगठन नहीं माना है। अब भारत के सामने ये दुविधा है कि एक तरफ इंडिया इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड को आतंकवादी संगठन डिक्लेयर करे Israel के कहने के ऊपर, जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड है ये ईरान का सुप्रीम के काफ़ी करीब है, और दूसरी तरफ इंडिया ईरान का जो चाबहार पोर्ट है उसको भी ऑपरेशन करने के लिए बारे में सोच रहा है। तो ये दोनों चीज़ें हैं वो एक साथ पॉसिबल नहीं हो सकती, क्योंकि ईरान का अगर इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड को आतंकवादी संगठन डिक्लेयर कर देगा इंडिया, तो फिर ईरान का जो चाबहार पोर्ट है उसके ऊपर डेवलपमेंट होना स्वाभाविक है, नहीं होगा। डेवलपमेंट नहीं होगी तो भारत जो सपना देख रहा है यूरोपीय देशों के साथ में उस पोर्ट के माध्यम से जो अपना व्यापार है उसको बढ़ाने के लिए, फिर वो सपना साकार नहीं हो पाएगा। जिस तरीके से एक म्यान में दो तलवार नहीं रह सकती, उसी तरीके से इंडिया, जैसा कि मेरा मानना है, इंडिया ईरान के ऊपर सैंक्शंस नहीं लगा सकता। इंडिया जो है वो ईरान के मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर सैंक्शंस लगाकर ईरान से अपनी जो दूरी है वो नहीं बढ़ा सकता, क्योंकि वहाँ पर इसका जो इंडिया का जो डिप्लोमेटिक स्वार्थ है वो भी यहाँ पर मायने रखता है। बाकी भारत सरकार क्या सोचती है, डॉक्टर एस जयशंकर इसके बारे में क्या सोचते हैं, वो एक दो दिन में पता चल ही जाएगा। आपके क्या विचार हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। क्या भारत को ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगानी चाहिए, ईरान का जो मिसाइल प्रोग्राम है उसके ऊपर भारत को सैंक्शंस लगानी चाहिए या फिर नहीं? आप क्या सोचते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। बाकी इस न्यूज़ के ऊपर कोई भी अपडेट आता है तो सूचना आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। धन्यवाद।